Hello friends, welcome back to the channel. So दोस्तों, लास्ट की वीडियो में आपने देखा कि हमने तीन रिसोर्स ग्रुप तीन डिफरेंट रीजन में कैसे करे थे by using variable and for each loop. ठीक है, अब इस वीडियो में जो है मैं आपको तीन स्टोरेज अकाउंट क्रिएट करके दिखाऊंगा तीन रिसोर्स ग्रुप के अंदर, फिर तीन कंटेनर्स क्रिएट करके दिखाऊंगा इन तीन स्टोरेज अकाउंट्स के अंदर, और तीन ब्लॉब फाइल्स अपलोड करेंगे हम इन तीन कंटेनर्स के अंदर। ठीक है, तो इसके लिए मैं अपने विजुअल स्टूडियो में जाता हूँ। अब यहाँ पर हम लोगों ने वेरिएबल डिफाइन किया था रिसोर्स ग्रुप के अंदर। ठीक है, यहाँ पर मैं एक और वेरिएबल डिफाइन टाइप डिफाइन कर देता हूँ, एक मैप ऑब्जेक्ट डिफाइन कर देता हूँ। मैं कहता हूँ कि storage account, storage account underscore name, या फिर मैं सिंपल सा कहता हूँ कि स्टोरेज अकाउंट, ठीक है, इज इक्वल टू, यहाँ पर मैं कहता हूँ स्ट्रिंग है ये। ठीक है, अब क्योंकि हम लोग हम लोग जो है इस वीडियो में कंटेनर्स भी क्रिएट करने वाले हैं और ब्लॉब भी अपलोड करने वाले हैं। ठीक है, देन उसके बाद फिर मैं एक और डिफाइन करता हूँ blob container is equal to string. ठीक है, देन उसके बाद हम लोग को फाइल अपलोड करनी है, ब्लॉब फाइल, तो मैं कहता हूँ blob file is equal to string. ठीक है, अब ये तो मैंने जो है टाइप के अंदर डिफाइन कर दी है, इस टाइप प्रॉपर्टी के अंदर ये मैंने वैल्यूज डिफाइन कर दी है। ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, ये जो डिफॉल्ट है इसके अंदर भी मुझे डिफाइन करना पड़ेगा। तो सेम चीज मुझे क्या डिफाइन करनी है, जैसे storage account, storage account is equal to, मैं कहता हूँ लेट से एस टी, ऐसे कुछ तो रैंडमली ऐसे नंबर देता हूँ। देन उसके बाद ब्लॉब कंटेनर, ब्लॉब कंटेनर मैं कहता हूँ ये जो आर जी हाइफन धनु के अंदर जो कंटेनर बने वो डेटा बने, डेटा के नाम से, और ब्लॉब, ब्लॉब फाइल जो है मैं कहता हूँ ब्लॉब फाइल जो है C colon double back slash Terraform back double back slash data dot T X T, यहाँ से अपलोड करें। अब गाइज ये जो है ना सी Terraform, आपको पता है कि हम लोग हमारी जो वर्किंग डायरेक्टरी है वो सी Terraform है। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं सी में जाता हूँ, Terraform में, सॉरी यूजर्स नहीं, Terraform में जाता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक मिनट रुको यार, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इस वर्किंग डायरेक्टरी के अंदर काम कर रहे हैं अभी तक। ठीक है, तो जो भी हमारी main dot T F file, provider dot T F file सब इसके अंदर ही है। ठीक है, तो इसके अंदर जो है मैंने तीन टेक्स्ट फाइल डाल रखी है, डेटा, फाइल और लॉग्स। डेटा के अंदर जो है देखते क्या है, ओके मैं कहता हूँ let's say this is a data file, इसको सेव कर देता हूँ। देन उसके बाद मैं कहता हूँ this is a file data, save कर देता हूँ। देन उसके बाद लॉग्स, मैं कहता हूँ this is a log data, ठीक है, सेव कर देता हूँ। ये मेरी तीन फाइल मैंने टेक्स्ट फाइल बना रखी है इसके अंदर। ठीक है, अब मैं वापस से अपने विजुअल स्टूडियो कोड में जाता हूँ। तो आइडियली हम लोग जब पाथ देते हैं तो हम लोग पाथ जो इस तरह से देते हैं, right, C colon single back slash Terraform, फिर single back slash and then file का नाम data dot T X T. But Terraform में जो ये सिंगल बैक स्लैश नहीं लेता है, ये Terraform में क्या करता है, डबल बैक स्लैश लेता है। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर इसीलिए मैंने डबल बैकस्लैश डाला हुआ है। इसके अंदर जो है मैंने डेटा डिफाइन किया हुआ है, डेटा डॉट टी एक्स टी। मैं चाहता हूँ कि डेटा डॉट टी एक्स टी इस कंटेनर डेटा के अंदर जाए, इस स्टोरेज के अंदर, ठीक है। सिमिलरली अब मैं इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ इतने पोर्शन को, और यहाँ पर मैं एंटर मार के यहाँ डिफाइन करता हूँ। इसका स्टोरेज, इसका जो नाम है ये मैं थोड़ा सा कुछ डिफरेंट नेम देता हूँ, लेट से एस टी और कुछ भी ऐसा रैंडमली नंबर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं देता हूँ वेस्ट यूएस के अंदर मैं कहता हूँ कि मेरा जाना चाहिए फाइल करके कंटेनर बनना चाहिए और ये नाम का स्टोरेज अकाउंट बनना चाहिए, और यहाँ पर फाइल का नाम मैं कर देता हूँ file dot T X T, ठीक है। सेम चीज़ मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पर तीसरे वाले वेरिएबल डिफ़ॉल्ट में जो वैल्यूज़ हम लोग डिफाइन कर रहे हैं, इसका स्टोरेज अकाउंट का नाम लेट से मैं कुछ भी ऐसा रैंडमली ऐसा नाम दे देता हूँ, और ये हो गया मेरा लॉग्स, ठीक है। और यहाँ पर भी लॉग्स, एक बार वेरीफाई कर लेता हूँ, फाइल का नाम क्या है, लॉग्स डॉट टी एक्स टी, ठीक है। ये मैंने सेव कर दिया और ये मेरा, ठीक है, ये मेरा हो गया। अब ये, ये तो हमने डिफाइन कर दिया वेरिएबल में, अब हमको स्टोरेज अकाउंट का यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा। तो मैं जाता हूँ यहाँ से स्टोरेज अकाउंट, स्टोरेज में रिसोर्सेज में जाता हूँ, स्टोरेज अकाउंट के सेक्शन में, यहाँ से मैं स्टोरेज अकाउंट का ये रिसोर्स ब्लॉक उठाता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ। यहाँ पर जो है सबसे पहले तो मैं नाम देता हूँ, लेट से एस टी मैंने नाम दे दिया। स्टोरेज अकाउंट का नाम पूछ रहा है मुझे, तो स्टोरेज अकाउंट का नाम डालने से पहले सबसे पहले यहाँ पर भी हमको फॉर ईच लूप करना पड़ेगा। मैं कहता हूँ वेर डॉट रिसोर्स ग्रुप, यानी कि रिसोर्स ग्रुप वेरिएबल के अंदर जो भी है उस रिसोर्स, उस वेरिएबल के अंदर जाके ये फॉर ईच लूप चलाए। और नाम जो है यहाँ पर मैं कहता हूँ each dot value dot storage account name, जो हमने यहाँ पर डिफाइन किया ऊपर वेरिएबल्स में, राइट। ये वैल्यू उठाए। मैं कहता हूँ कि मेरा ये जो वेरिएबल है और जो मैप ऑब्जेक्ट में की वैल्यू पेयर पे मैंने डिफाइन किया है, ये मेरा की नेम है और ये मेरा वैल्यूज हैं, इस वैल्यू में से स्टोरेज अकाउंट का नाम उठाए, ठीक है। उसके बाद सेम चीज़ जो है मैं रिसोर्स ग्रुप क्लिक करता हूँ, each dot value dot resource group name, ठीक है। मेक श्योर करो कि यही नाम हमने दिया है, resource underscore group underscore name, ठीक है। फिर उसके बाद मैं कहता हूँ location, each dot value dot location, ठीक है। ये स्टैंडर्ड है, इसको मैं जी आर एस की जगह एल आर एस कर देता हूँ। फिलहाल टैग्स में यहाँ से हटा देता हूँ और इस पर डिफाइन करता हूँ डिपेंड्स ऑन। डिपेंड्स ऑन मेरा एक और मेटा आर्ग्यूमेंट है, राइट, जो हम स्टार्टिंग से फॉलो करते हैं। तो मैं कहता हूँ कि मेरा एज्यूर आर एम रिसोर्स ग्रुप ये रिसोर्स ग्रुप पे डिपेंड है, ये जो हमने रिसोर्स ग्रुप यहाँ डिफाइन किया था, राइट। सेव करता हूँ। अब इससे <clears throat> अब इसको आ, मतलब आगे जो है कंटेनर का और ब्लॉब फाइल का रिसोर्स डिफाइन करने से पहले इस पे प्लान चला के देखते हैं कि क्या बोलता है। तो मैं प्लान रन करता हूँ। ओके, इसने कुछ तो बोला है कि Variables may not be used, variables not allowed, line number 3628। Line number 3628 में क्या बोल रहा है, 36 एंड 28। ओके, हाँ, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर मैंने डबल इन्वर्टेड कॉमा नहीं डाला है, तो इसको जो है अपने को, क्योंकि स्ट्रिंग में राइट, हमने ऊपर जो है टाइप स्ट्रिंग डिफाइन किया है, तो इसको मुझे डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डालना पड़ेगा। तो ये जो है ये मिस हो गया था, और यहाँ पर भी स्टोरेज अकाउंट में भी मैं डबल इन्वर्टेड कॉमा से मैंने सेव कर दिया, ठीक है। सेव करने के बाद मैं अब इसको जो है इतने वाले सेक्शन को मैं जरा प्लान करके देखता हूँ। ये प्लान मैंने रन किया और यहाँ पर देखते हैं क्या बोलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा प्लान एग्जीक्यूट हो चुका है। यहाँ पर बोलता है प्लान 3 टू ऐड, 3 मतलब क्या, 3 स्टोरेज, स्टोरेज अकाउंट क्रिएट करेगा। रिसोर्स ग्रुप तो हम लोग लास्ट वीडियो में क्रिएट कर चुके थे, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा थर्ड स्टोरेज, अ, अकाउंट है, इसका नाम क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे इसका नाम इसने ये पिक कर लिया, ये देखो ये नाम, राइट। सिमिलरली ये मेरा सेकंड स्टोरेज अकाउंट है और ये सेकंड, अ, रिसोर्स ग्रुप में जाएगा, और ये थर्ड स्टोरेज अकाउंट है जो कि मेरा, अ, रिसोर्स ग्रुप 1 में जाएगा, ठीक है। तो मैं लास्ट में आता हूँ। अब ये हमारा तो क्लियर हो गया, राइट। अब हम क्या करेंगे, इतना तो हम श्योर हो गए कि हमारे 3 स्टोरेज अकाउंट करेंगे, क्रिएट होंगे 3 रिसोर्स ग्रुप के अंदर, ठीक है। अब हम जो है कंटेनर का सेक्शन देखते हैं। स्टोरेज अकाउंट यहाँ पर कंटेनर दिखता है क्या अपने को, देखते हैं। स्टोरेज कंटेनर, कंटेनर स्टोरेज, यहाँ पर कंटेनर सर्च करता हूँ, या ये रहा एज्यूर आरएम स्टोरेज कंटेनर। यहाँ से मैं ये वाला सेक्शन जो है कॉपी करता हूँ, विजुअल स्टूडियो में जाता हूँ, लास्ट में आता हूँ, पेस्ट करता हूँ। इसका नाम मैं फिलहाल दे देता हूँ रेफरेंस नेम कंटेनर, ठीक है। यहाँ पर भी सेम चीज़ मुझे फॉर ईच लूप चलाना पड़ेगा, किस पे, वेर डॉट रिसोर्स ग्रुप पे, जो हमने ऊपर एक वेरिएबल डिफाइन किया, हमने एक ही वेरिएबल डिफाइन किया ऊपर, राइट। और उसके अंदर फिर हमने डिफॉल्ट वैल्यूज डिफाइन करी हैं, ठीक है। रिसोर्स ग्रुप, अब नाम, नाम के नाम बोलता है कि अपने को यहाँ पर नाम डालना है, तो मैं क्या बोलता हूँ, each dot value dot blob container का नाम दे रहा हूँ मैं, और स्टोरेज अकाउंट के ऊपर डिपेंड है तो मैं यहाँ पर कहता हूँ each dot value dot storage account, ये, ये हमने ऊपर डिफाइन कर रखा था, राइट। इसका जो है एक्सेस टाइप मैं फिलहाल इसको ब्लॉब कर देता हूँ, ठीक है। और इसकी डिपेंडेंसी, डिपेंडेंसी किस पे है, स्टोरेज अकाउंट पे, तो मैं यहाँ स्टोरेज अकाउंट ये कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको जो है प्लान चलाता हूँ इस पे, ये मैंने प्लान चलाया तो ये मेरा प्लान चल चुका। अब ये टोटल बोल रहा है 6 टू ऐड, यानी कि 6 टू ऐड मतलब 3 स्टोरेज अकाउंट क्रिएट करेगा और उसके बाद 3 कंटेनर क्रिएट करेगा विद रिस्पेक्ट टू नेम जो हमने ऊपर वेरिएबल में डिफाइन करें, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ तक तो हमारा जो स्क्रिप्ट है Terraform का कॉन्फ़िगरेशन ये परफेक्ट है, ठीक है। अब हम करेंगे ब्लॉब अपने को अपलोड करना, राइट। तो यहाँ पर मैं करता हूँ ब्लॉब, स्टोरेज ब्लॉब, स्टोरेज ब्लॉब में नीचे आऊँगा, स्टोरेज में यहाँ पर आप देख सकते हैं Azure storage, Azure RM storage blob, इसको मैं क्लिक करता हूँ और इसमें ये ब्लॉब का जो सेक्शन है इसको कॉपी करता हूँ, विजुअल स्टूडियो में जाता हूँ, लास्ट में आता हूँ, पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं रेफरेंस में दे देता हूँ ब्लॉब, ठीक है। अगेन यहाँ पर भी मुझे फॉर ईच लूप चलाना पड़ेगा, फॉर ईच, और मैं कहता हूँ वेर डॉट रिसोर्स ग्रुप पे चलाए, ये एक्स्ट्रा ब्रैकेट आ गया है, ठीक है। देन उसके बाद जो है नाम, अब यहाँ पर नाम क्या दे रहा है, तो यहाँ पर अपने को जो नाम है डॉट जिप फॉर्मेट में देना है, यानी कि लास्ट के वीडियोस में मैंने आपको दिखाया था राइट, कि हम लोग जब एक ब्लॉब अपलोड करते हैं तो वहां पर dot T X T extension के साथ आता है राइट। तो यहाँ पर अपने को करना क्या है, सिंपल सा डबल इन्वर्टेड कॉमा, इसके अंदर डॉलर और ब्रैकेट ओपन करेंगे, मैं कहता हूँ each dot value dot blob container, एक मिनट रुको, ब्लॉब कंटेनर कहाँ गया, ब्लॉब कंटेनर अपना ये रहा। मैं कहता हूँ कि each dot value dot blob, यानी कि मैं पूरा ही कॉपी कर रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि इस नाम का जो भी हो वो बन जाए उस नाम से, ठीक है। और उसके बाद लास्ट में ब्रैकेट क्लोज करने के बाद मैं कहता हूँ डॉट टी एक्स टी, ये नाम बने, यानी कि अब इसमें होगा क्या, ये ईच डॉट वैल्यू पिक करेगा ब्लॉब कंटेनर का जो भी नाम होगा और उसके आगे dot T X T extension लगा देगा, ठीक है। स्टोरेज अकाउंट में सेम चीज अपने को each dot value dot storage account, ये हमने नाम दिया था, और स्टोरेज कंटेनर का नाम क्या अपना, यहाँ यहाँ से उठा लेता हूँ मैं, कॉपी कर लेता हूँ, ये हमारा कंटेनर का नाम रहेगा, पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। लोकल फाइल, अब यहाँ पर जो है अपने को बोलता है कि लोकल फाइल डिफाइन करनी है, तो मैं इसको डिलीट करता हूँ सम लोकल फाइल, क्योंकि हम ऊपर हमने वेरिएबल में डिफाइन कर रखी है राइट। तो मैं यहाँ पर क्या कहता हूँ, each dot value dot blob file, एक बार वेरिएबल चेक कर लेते हैं हमने क्या डिफाइन किया, ब्लॉब फाइल डिफाइन करी थी यहाँ पर भी और यहाँ पर भी राइट। तो ब्लॉब फाइल जो है यहाँ पर मैंने डिफाइन कर दिया है। देन उसके बाद एंटर मार के डिपेंड्स ऑन, ये मेरा किसके ऊपर डिपेंड है, स्टोरेज अकाउंट कंटेनर के ऊपर डिपेंड है राइट। और इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर प्लान चलाता हूँ। ओके, यहाँ पर इसने कुछ तो बोला है अनसपोर्टेड प्लान, ये क्या बोलता है, लाइन नंबर 76, लाइन नंबर 76 में क्या बोल रहा है, सोर्स, ओ ओके, लाइन नंबर 76 में गलती क्या हुई, each dot key dot value आ गया, तो यहाँ पर अपने को ईच डॉट वैल्यू ही रखना है सिर्फ, ठीक है। ये छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं। सेव कर दिया मैंने, देन इसके बाद क्लीन करता हूँ, वापस से प्लान चलाता हूँ।
तो गाइज ये मेरा प्लान चल गया है। यहाँ पर उसने बोल दिया है कि plan nine to add, nine to add मतलब रिसोर्स ग्रुप तो हमने लास्ट वीडियो में बनाई दिए थे तीन, राइट। अब इसमें क्या है, तीन स्टोरेज अकाउंट बनेंगे, उन तीन स्टोरेज अकाउंट के अंदर तीन कंटेनर बनेंगे और उन तीन कंटेनर के अंदर तीन फाइलें अलग-अलग अपलोड होंगी, तो टोटल नाइन हो गया, ठीक है। अब हम इसको जो है अप्लाई करते हैं, अप्लाई। तो गाइस जब तक ये क्रिएट होता है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप प्लीज़ इसका प्रैक्टिस करना, सिर्फ वीडियो देख के मत छोड़ना, साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करना। अब जिस तरह से मैं आपको एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि मैंने ये Terraform यूज़ भी किया है या यूज़ कर भी रहा हूँ, और मैंने भी काफ़ी प्रैक्टिस करी थी इसको सीखने के लिए, समझने के लिए। तो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आपको मेमोराइज नहीं होंगी, आपको कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा। तो प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। सो गाइस फाइनली जो है मेरा अप्लाई कमांड एग्जीक्यूट हो चुका है सक्सेसफुली, और अब पोर्टल में जाके देखते हैं। इसको मैं रिफ्रेश मारता हूँ। रिसोर्स ग्रुप तो हमारे क्रिएट हो ही चुके थे पहले से ही। मैं पहले रिसोर्स ग्रुप में जाता हूँ, ये मेरा स्टोरेज अकाउंट क्रिएट हो गया, ठीक है। और स्टोरेज अकाउंट हम मैच कर सकते हैं आरजी रोहित के अंदर जो मुझे स्टोरेज अकाउंट करना था, वेरीफाई कर लेते हैं कि वही स्टोरेज अकाउंट क्रिएट हुआ है क्या। तो यहाँ पर हमने सेकंड आरजी क्या था हमारा, थर्ड आरजी था हमारा आरजी रोहित, जो कि मेरा वेस्ट यूरोप रीजन में ही क्रिएट हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ, वेस्ट यूरोप रीजन में इसके अंदर जो है मेरा स्टोरेज अकाउंट क्रिएट हुआ है इस नाम से। तो ये क्या है zero one two four five, और इसके अंदर स्क्रिप्ट में क्या देखता हूँ, देखो S T zero one two four five six और लास्ट में फाइव टू थ्री। तो देखो मेरा उसी, उसी रिसोर्स ग्रुप के अंदर वो पर्टिकुलर स्टोरेज अकाउंट क्रिएट हुआ। अब मैं कंटेनर में जाता हूँ और यहाँ पर देखो लॉग्स, तो यहाँ पर जो है रोहित के अंदर लॉग्स करके कंटेनर बनना था, वो बन चुका है। अब फाइल देख लेते हैं कि फाइल भी लॉग्स वाली आई कि नहीं। देखो logs dot T X T नाम, यानी कि इसके अंदर ब्लॉब फाइल के अंदर logs dot T X T की फाइल आई। और हमने स्क्रिप्ट में अगर मैं जाता हूं अपनी, तो ये देखो ब्लॉब में हमने क्या बोला था, each dot value dot blob container, जो भी नाम होगा कंटेनर का, तो हमारा कंटेनर का नाम रोहित के अंदर लॉग था, तो log dot T S T नाम से, अ, कंटेनर का नाम हो गया, फाइल का नाम हो गया। इसको मैं क्लिक करता हूँ और इस पर एडिट करके देखता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो this is the log data, right. Similarly अगर मैं दूसरे रिसोर्स ग्रुप में जाता हूँ तन्नू के अंदर, तो यहाँ पर मेरा स्टोरेज अकाउंट क्रिएट हो गया, कंटेनर के अंदर हो गया, एंड इसके अंदर जो है डेटा था, राइट, डेटा नाम का हमने कंटेनर बनाया था और डेटा करके फाइल आई है, ठीक है। देन उसके बाद जो है यहाँ पर संदीप के अंदर स्टोरेज अकाउंट के अंदर सेम ही स्टोरेज अकाउंट बनाया। आपको अगर वेरीफाई करना है तो आप, मैं आपको वेरीफाई करा देता हूँ। आर जी हाइफन संदीप के अंदर क्या है, S T zero eight nine six, तो यहाँ पर क्या है S T zero eight nine six container बन गया। यहाँ पर जो है फाइल करके जो था फाइल करके कंटेनर बनना था संदीप के अंदर, ये देखो फाइल बन गया और फाइल वाली ही इसके अंदर फाइल भी अपलोड हुई है। तो गाइज ये है power of for each and variable का कमाल, ठीक है। तो I hope guys <clears throat> ये वीडियो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा और काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना। So thanks for watching this video.